फिर आने जाने में गर्मी में इतनी दिक्कत आती है और फिर बस स्टैंड पे रुके रहो भीड़ में अकेले, फिर अकेला आना जाना, काफ़ी छेड़छाड़ भी हो जाती है बस में, उसको बहुत सी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। और जैसे इसकी फैमिली में जिसका भाई है, इनमें भेदभाव बहुत होता है कि लड़की जैसे भी पढ़े, लड़का प्राइवेट स्कूल में पढ़े। उसने अपने बाप ने, उसके बाप ने ये जैन भारती स्कूल में डाल रखा है अपने बच्चे को, लड़के को, और लड़की को बुक्स देने के लिए पैसे नहीं है।
स्टीफन कॉलेज के जो प्रिंसिपल हैं उन्होंने ये नोटिस निकाला है कि जो भी बच्चा जो ए जैसे तैसे करके वहाँ तक पहुँच पाता था उनको लिए भी एक बहुत बड़ी दीवार खड़ी कर दी है, जिसकी सीढ़ी सिर्फ प्राइवेट स्कूल के बच्चों के पास है, सरकारी स्कूल के पास नहीं है, जो कि उसको पार करके पहुँच जाए।
सरकारी यूनिवर्सिटी पे पहला अधिकार सरकारी स्कूल के स्टूडेंट्स का होना चाहिए। ग्यारहवीं के बाद पास हो जाते हैं तो बारहवीं में चले जाते हैं, दसवीं में पास हो जाते हैं तो ग्यारहवीं में चले जाते हैं। जब बारहवीं में पास हो गए हैं तो उसके बाद आप यहाँ पर कट ऑफ और मेरिट की दीवार के नाम पर केवल सरकारी स्कूल के स्टूडेंट्स की छंटनी क्यों कर रहे हैं साल दर साल?
नमस्कार, मैं पूजा, आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. इस वक्त मैं मौजूद हूँ दिल्ली विश्वविद्यालय और यहाँ पर जो है लगातार KYS जो है प्रोटेस्ट कर रहा है और लगातार यहाँ पर कितने दिनों से ये बैठे हुए हैं, इन्हीं से जान लेते हैं। सबसे पहले नाम बताइए आप, क्या नाम है?
मेरा नाम ज्योति है।
ज्योति जी, क्या ऐसा कुछ हुआ कि स्कूल के छात्र भी यहाँ पर जो है मौजूद हैं, फिर जो है कॉलेजेस के छात्र भी यहाँ पर मौजूद हैं, ऐसा क्या हो रहा है कि सड़कों पे आप लोगों को उतरना पड़ रहा है?
हम लोग शिक्षा के संदर्भ में यहाँ पे इकट्ठा हुए हैं। मामला यह है कि उच्च शिक्षा में सरकारी स्कूल के छात्रों की भागीदारी बहुत कम है। इसका एक बड़ा हिस्सा बड़ा कारण है कि सरकार इसके लिए जिम्मेदार है। सरकार जो नई शिक्षा नीति लागू करी है जिसमें सी you set जो है बहाना है, गरीब छात्र हैं जो सरकारी स्कूल से आते हैं, जो वंचित परिवारों से आते हैं, उनको शिक्षा से बाहर करने का बहुत बड़ा साजिश रची गई और ये लगातार होता है। आज हम इक्कीसवीं शताब्दी में आज सबको शिक्षा नहीं मिल पाई है, बहुत शर्म की बात है कि हर एजुकेशन में भी बहुत कम छात्र हैं, जिसमें बहुत बड़ा हिस्सा है जो लड़कियों का है वो एजुकेशन से छट जाता है। रेगुलर कॉलेज में ही सरकारी स्कूल के जो छात्र हैं सरकारी कॉलेज में दाखिला नहीं ले पाते। तो उसी के डिमांड को लेकर के हम तीन डिमांड को लेकर के यहाँ पे बैठे हुए हैं। पहला कि स्टीफन कॉलेज जो कि छात्र विरोधी है, जो सरकारी छात्र विरोधी नीति उन्होंने लागू की है, एक पेपर उन्होंने नोटिस जारी किया है, पंद्रह प्रतिशत इंटरव्यू का उन्होंने किया है कि हम पहले तो सी you set का एंट्रेंस लेंगे फिर हम इंटरव्यू लेंगे। तो ये सीधा सीधा दिखाता है कि, कि कौन छात्र है। पहली बात तो स्टीफन में कौन से सरकारी स्कूल के बच्चे पहुँच गए हैं। सरकार जो पब्लिक फंडेड, जो जनता के पैसों से सरकारी कॉलेज जो खुले हुए हैं, उसी में जो कि हक बनता है कि सरकारी कॉलेज में सभी जो मजदूर वर्ग से है, गरीब परिवार से, गरीब तबके से है, वंचित परिवार से, उनका हक बनता है वहाँ पहुँचना, लेकिन उनका कोई भी बच्चा वहाँ नहीं पहुँच पाता। तो यानी कि स्टीफन कॉलेज के जो प्रिंसिपल हैं उन्होंने ये नोटिस निकाला है कि जो भी बच्चा जो ए जैसे तैसे करके वहाँ तक पहुँच पाता था उनको लिए भी एक बहुत बड़ी दीवार खड़ी कर दी है, जिसकी सीढ़ी सिर्फ प्राइवेट स्कूल के बच्चों के पास है, सरकारी स्कूल के पास नहीं है, जो कि उसको पार करके पहुँच जाए। तो यही है कि आपको इंटरव्यू का जो इन्होंने नोटिस जारी किया ये वापस लेने की हमारी डिमांड है, इसको हटाने की डिमांड है, क्योंकि सीधी सीधी साजिश है कि उस कॉलेज में कोई सरकारी स्कूल का स्टूडेंट नहीं पहुँच पाएगा। दूसरी डिमांड ये है कि कॉलेजेस में बीस परसेंट डेप्रीवेशन पॉइंट सरकारी स्कूल के छात्रों के लिए होना चाहिए, ताकि वो भी जो इच्छुक छात्र हैं जो रेगुलर कॉलेज में पढ़ना चाहते हैं उनको भी दाखिला मिल पाए, वो भी अपनी पढ़ाई उच्च शिक्षा में अपनी जारी रख सके। तीसरी डिमांड ये है कि हमेशा सी you set से पहले भी कट ऑफ का बहाना था जिसमें कि गरीब छात्र और सरकारी स्कूल के छात्रों को कॉलेजेस से बाहर करना था, उसकी कि कान हम यहाँ से पकड़े या घूम के पकड़े, बात एक ही है कि शिक्षा में जो सीटों की कमी है उसको छुपाने के लिए कट ऑफ थी, उसको छुपाने के लिए अब सी you set है, एंट्रेंस है, इंटरव्यू है, अलग अलग बहाने हैं। अगर सबके सौ प्रतिशत भी आ गए तो भी सबका दाखिला नहीं हो पाएगा। ये समझना पड़ेगा सभी छात्रों को कि सीटों की संख्या की कमी के कारण डी यू में या न्यू शिक्षा नीति के तहत सरकार द्वारा ये लागू किया गया है कि कि जो वंचित परिवार से छात्र जो दो प्रतिशत रेगुलर कॉलेज में सरकारी स्कूल के स्टूडेंट पहुंच पाते थे उनको भी शिक्षा से बेदखल किया जा रहा है और ये बहुत बड़ा धोखा हो रहा है डी यू में जो एंट्रेंस टेस्ट लागू किया है उसके तहत। तो हमारी डिमांड तीसरी यही है कि सीटों की संख्या बढ़ाई जाए। अगर रेगुलर कॉलेज नए कॉलेज नहीं सब जब तक बन पा रहे तब तक रेगुलर कॉलेज में जो मॉर्निंग में उनको इवनिंग शिफ्ट किया जाए ताकि डबल संख्या में स्टूडेंट पढ़ पाएँ जब तक नए कॉलेज नहीं खोल पाए, तो यानी कि दुगनी संख्या में बच्चे पढ़ पाएंगे। सीट बढ़ाने की ज़रूरत है ताकि और भी छात्र जो पढ़ना चाहते हैं, जो अपनी इच्छा रखते हैं कि हम भी कॉलेजेस में जाएंगे, हमारे भी कुछ सपने हैं, और उनके सपने टूट जाते हैं ऐसी बड़ी बड़ी नीतियों के सामने। तो इसका लगातार हम विरोध करते रहे हैं। और शिक्षा में जो गैर बराबरी है, जो धांधली है कि आ, बहुत बड़ी भेदभाव के कारण यहाँ पे सरकारी स्कूल के छात्र यहाँ पे नहीं पहुँच पाते हैं, उसको लेकर के हम लोग यहाँ पे इकट्ठा हुए।
अच्छा, सेंट स्टीफेंस के अलावा जो है और भी कॉलेजेस में साक्षात्कार रखा गया है क्या?
स्टीफन कॉलेज का ओनली स्टीफन कॉलेज अपना एलिटिज्म दिखा रहा है।
तो फिर आ, एक स्टीफेंस कॉलेज ही तो नहीं रह गया ना छात्रों के लिए, तो और भी कॉलेजेस है तो उसमें भी तो वो दाखिला ले सकते हैं। ज़रूरी है कि अगर उसमें अगर रखा जाए।
पहले सीट कम है, ये सवाल मैं बार बार कह रही हूँ। हर बार बारहवीं पास करने वाले स्टूडेंट की संख्या बढ़ रही है कॉलेजेस में दाखिला लेने के लिए, लेकिन नहीं हो पाता। तो सीटों की संख्या बढ़ाए, कॉलेज की संख्या बढ़ाए, जितने लोग इच्छुक है पढ़ना सबको दाखिला दे दो, हम कुछ कहेंगे ही नहीं, सबको एडमिशन दे दो, रेगुलर कॉलेज खोल दो। तो ये तो दिखावा है ना कि कुछ कॉलेजेस के बहाने आप, स्टीफन का भी यही है कि नोटिस वापस लिया जाए,
अच्छा, कुछ कॉलेजेस में तो इवनिंग शिफ्ट दी हुई है, लेकिन आप सभी कॉलेजेस की डिमांड कर रहे हैं क्या?
हाँ, ताकि और बच्चे पढ़ पाए ना। हर साल पाँच छः लाख लोग एप्लीकेशन फॉर्म भरते, होता सत्तर हज़ार का है, तो ये तो दिखाता है डाटा कि वो सात पाँच छः लाख।
लेकिन उसमें गर्ल्स तो इवनिंग शिफ्ट में जो है बहुत कम आ पाती हैं, बॉयज़ ही आ पाते हैं, क्या ऐसा कुछ है?
पहले खोलो तो क्यों नहीं आएंगी लड़कियां पढ़ने जब मौका मिलेगा। मॉर्निंग में और नए कॉलेज खोल दो। तो ये तो सरकार ही दिखाती है ना कि किस तरीके से शिक्षा से बाहर करना है गरीब छात्रों को। आप अपने अपने बड़े बड़े प्राइवेट स्कूल से पढ़े हुए अमीर छात्र है जिसके पास पहले से ही फैसिलिटी है, घर में अपना कमरा है, ए सी है, वाईफाई है, घर में काम करने के लिए नौकरानी। इन बच्चों से पूछो घर में काम करने के बाद दो दो घंटा पानी में लाइन लगाने के बाद भी उनको पढ़ने की इच्छा है कि हाँ पढ़ना, लेकिन उसके माहौल के बाद भी वो नहीं पढ़ पाती हैं, क्योंकि ये दिक्कत है। सरकार क्यों नहीं पानी पहुंचा दे तो दो घंटा बच जाए बच्चों का, पढ़ लेंगे, तीन घंटा बच जाएगा उनका, तो ये दिखावा है उनका।
मोदी तो नारा चल रहा है मोदी का, बेटी पढ़ाओ बेटी बढ़ाओ।
ये तो बहुत बड़ी डिबेट है कि बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ का ढकोसला है, ना तो बेटी बच रही है ना तो पढ़ रही है, हर एजुकेशन में नहीं पहुंच पाती। अगर किसी भी कारण से बच्चे का एक साल भी बर्बाद होता है तो उनको घर पे बिठा लिया जाता है, शादी कर दी जाती है। बारहवीं के बाद छटने वाली कितनी छात्राएं जो यूनिवर्सिटी में नहीं पहुंच पाती हैं, तो ये तो सोचना पड़ेगा सरकार को भी कि कितना सच्ची है कितनी झूठी है।
अभी और भी है, अभी हम बच्चों से भी छात्रों से भी बात कर लेंगे अभी। तो अभी किस स्कूल से आए हैं आप?
जी एस के we sector सोलह।
एस के वी से। तो आपकी जो क्लासेस वगैरह नहीं चल रही हैं अभी क्या?
अभी चल रही है, लेकिन फ़िलहाल उतनी नहीं चल रही, लेकिन चल रही है अभी।
तो यहाँ पे आप लोग किस लिए मौजूद हैं, यहाँ पे किस लिए आए हैं आप?
हम यहाँ पे आए जो सीट चाहिए, ठीक है, और जो सरकारी स्कूल के जो बच्चे आ रहे हैं उनको बीस परसेंट रियायत चाहिए और इवनिंग कॉलेज होनी चाहिए, इसलिए आए हैं।
अच्छा, अभी कौन सी क्लास में हैं आप?
ट्वेल्थ।
ट्वेल्थ में हैं, इसलिए अपने भविष्य का अपने खुद ही सोच रहे हैं आप।
हाँ।
यानी आपको ऐसा लग रहा है कि सरकार आप लोगों के लिए कुछ नहीं कर रही है, ऐसा कुछ सोच नहीं रही है, ऐसा आरोप लगता आ रहा है, ऐसा है क्या सच में?
हाँ हाँ हाँ
मगर मोदी जी तो बहुत कुछ कर रहे हैं ना देश,
हाँ, मोदी जी कर रहे हैं।
कर रहे हैं,
हम्म।
कर रहे होते तो यहाँ पे आप देख लीजिए यूनिवर्सिटी में, इनसे पूछ लीजिए सबसे किन के कितने भाई बहन किन के पढ़ते हैं यहाँ रेगुलर कॉलेज में।
वाकई में कर रहे हैं।
अगर मोदी जी वाकई कुछ कर रहे होते, दिल्ली भी सरकार वाकई में कुछ कर रही होती, तो सरकारी स्कूल से आने वाला बहुसंख्यक छात्र यहाँ पढ़ रहा होता, ना कि प्राइवेट स्कूल से आने वाला। आपने ये सवाल पूछा कि स्टीफेंस कॉलेज के अलावा भी तो बहुत कॉलेज है यूनिवर्सिटी में। स्टीफेंस कॉलेज इस सरकारी वित्त पोषित प्रणाली से चलता है। क्यों चलता है? अपनी जेब से चलाने लगे कॉलेज को, लेता तो जनता के पैसे से चल रहा है ना, तो फिर क्यों दोहरी एडमिशन पॉलिसी वहाँ पर चल रही है? क्यों वहाँ पर फिफ्टीन परसेंट इंटरव्यू को वेटेज दिया जा रहा है? दूसरी दो महत्वपूर्ण मांगें, जो सरकारी स्कूल में स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं, सरकारी यूनिवर्सिटी पे पहला अधिकार सरकारी स्कूल के स्टूडेंट्स का होना चाहिए। ग्यारहवीं के बाद पास हो जाते हैं तो बारहवीं में चले जाते हैं, दसवीं में पास हो जाते हैं तो ग्यारहवीं में चले जाते हैं। जब बारहवीं में पास हो गए हैं तो उसके बाद आप यहाँ पर कट ऑफ और मेरिट की दीवार के नाम पर केवल सरकारी स्कूल के स्टूडेंट्स की छंटनी क्यों कर रहे हैं साल दर साल? पिछले सालों में हम जानते हैं कि इंजीनियरिंग और मेडिकल की तैयारी में अधिकांश स्टूडेंट वो होते हैं जो कोचिंग करके क्लियर कर पाते हैं उन एंट्रेंसेस को। आपने इस साल हर साल सौ प्रतिशत कट ऑफ निकालना कम पड़ रहा था सरकार के लिए, अब सी यू ई टी ले आए हैं कि जो स्टूडेंट सी यू ई टी की कोचिंग कर पाने लायक जेब में पैसा रखता है वो स्टूडेंट यहाँ दाखिला ले ले, बाकी स्टूडेंट मजबूर होता रहे इग्नू में, ओपन में, एस ओ एल में, एन सी वेब में, नॉन कॉलेजिएट में एडमिशन लेने के लिए। ये सब स्टूडेंट जानते हैं कि ये स्कूल से पढ़ें तो रोज़ क्लासरूम एजुकेशन की क्या महत्व का क्या महत्व होता है, और सभी स्टूडेंट चाहते हैं कि बारहवीं के बाद दिल्ली विश्वविद्यालय में इन्हें एडमिशन मिले। इनसे पूछिए, स्कूल में साइंस लेने का ऑप्शन था? नहीं था।
स्कूल में साइंस लेने का ऑप्शन
तो
साइंस लेने का ऑप्शन ही नहीं है आप,
नहीं है स्कूल में साइंस लेने का ऑप्शन नहीं है, सिर्फ
कॉमर्स और आर्ट्स है ओनली।
हाँ, ओनली इन सब के कॉमर्स और आर्ट्स।
उनको तो दर दर भटकना पड़ता है ना।
स्कूल कहाँ पर, कौन सा स्कूल है आपका?
हमारा sector sixteen Rohini Delhi G S K V वहाँ।
तो वहाँ पे साइंस ही नहीं है, बच्चा कोई अगर साइंस पढ़ना चाहता है ही नहीं। मैं अभी और भी बच्चों से बात करना चाहूँगी कि कुछ बोलना चाहते हैं छात्र तो
जैसे स्कूल में साइंस का नहीं है तो स्कूल अगर साइंस लेना चाहेगा ना तो इधर से स्कूल का ट्रांसफ़र प्रशांत भारती स्कूल में करते ही है, तो इसके लिए बच्चे को आना जाने में बहुत दिक्कत होती है, तो बच्चे नहीं ले पाते। जैसे आर्ट्स में घुस जाते कोई कॉमर्स में, तो वो बच्चे ले लेते हैं।
मजबूरी है तो वही पढ़,
जैसे मेरी क्लास में एक महिमा है, उसको साइंस लेना था बहुत, तो ये साइंस लेने की प्रशांत विहार गई है और उसको बहुत दिक्कत आती है।
जैसे कि क्या दिक्कतें हैं?
दिक्कत आती है आने जाने में, फिर आने जाने में गर्मी में इतनी दिक्कत आती है, और फिर बस स्टैंड पे रुके रहो भीड़ में अकेले, फिर अकेला आना जाना, काफ़ी छेड़छाड़ भी हो जाती है बस में, उसको बहुत सी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। और जैसे इसकी फैमिली में जिसका भाई है, इनमें भेदभाव बहुत होता है कि लड़की जैसे भी पढ़े, लड़का प्राइवेट प्राइवेट स्कूल में पढ़े, उसने अपने बाप ने इसके बाप ने ये जैन भारती स्कूल में डाल रखा है अपने बच्चे को, लड़के को, और लड़की को बुक्स देने के लिए पैसे नहीं है। ऐसे बहुत सी दिक्कतें आती हैं।
अच्छा, आप अभी किस में पढ़ रही हैं, क्या ले रखा है आपने?
अब मैंने आर्ट्स ले रखी है मैम।
अपने अपनी पसंद की ले रखी है आर्ट्स,
यस मैम, मैंने अपनी पसंद की ले रखी है।
बाकी छात्र जो मतलब अपने पसंद से लेना चाहते तो वो ऑप्शन ही नहीं दिया।
यस मैम, ऑप्शन साइंस का अगर कोई बच्चे लेना चाहे बहुत, अगर कोई कोई इधर से पहले तो सेक्टर सोलह से, कोई प्रशांत विहार से, पता नहीं कहाँ कहाँ से आता है, फिर तो प्रशांत विहार में कहाँ जाएगा इतना दूर ले जाने के लिए।
सरकारी स्कूल के लिए तो जो है केजरीवाल जी ने तो बड़ा अच्छा, मनीष सिसोदिया जी ने बड़ा अच्छा किया हुआ है।
बोलना है, उनने बोला है, करके नहीं दिखाया। जिस दिन बोल के वो करके दिखाएंगे ना शायद, तो हम भी इनकी शिकायत नहीं लगाएंगे। उनने सिर्फ बोलना है कि हमने ऐसा कर लिया, ऐसा कर, कुछ ही नहीं किया उन्होंने, सिर्फ बोलने की बात है।
तो ऐसा लग रहा है दबे शोषित जो पीड़ित बच्चे हैं, जो ऐसे समाज से आते हैं, उनके लिए कुछ भी ऐसा नहीं।
जैसे इन्होंने बिजली फ्री कर दी, मतलब क्यों फ्री करी, किस बात पे फ्री करी? अगर फ्री नहीं करते कम से कम उसकी वैल्यू होती कि बंद करके रखो, इतनी बिजली आएगा, बिल आएगा। अब ये फ्री है ना तो किसी चीज़ की वैल्यू नहीं है। पंखे ऐसे चल, चलते रहते।
कौन सी क्लास में आप?
ट्वेल्थ में हूँ मैं
ट्वेल्थ में है, इतनी नॉलेज है, देखते हैं टीवी वगैरह?
मैम, टीवी तो घर पे है ही नहीं। <laughs> नॉलेज ये काफ़ी दुनिया में, जैसे मैं ना कितने देखती हूँ, सिर्फ इंसान को कहते हैं ना लड़की पढ़ाओ लड़की पढ़ाओ, लड़की को आगे बढ़ाओ, कोई नहीं बढ़ाता, बोलने की बात है सारी।
टीवी नहीं है फिर भी इतनी नॉलेज है, तो अपने अधिकारों के लिए खुद लड़ने आई हैं, ये
यस मैम, खूब लड़ूंगी जितनी हिम्मत होगी। और Yes ma'am.
जीत कर जाओगे? चलो, आपके हौसले जो है बहुत बुलंद है। आप देख सकते हैं किस तरीके से छात्रों के अंदर एनर्जी आप देख सकते हैं। दोपहर का दो डेढ़ बज रहा है और टेम्परेचर जो है पैंतालीस क्रॉस कर गया है, लेकिन उस टेम्परेचर में ये स्कूली छात्र यहाँ पर रोडों पर बैठे हुए हैं। और आप देख सकते हैं किस तरीके से शिक्षा नीति पर वार किया जा रहा है लगातार, किस तरीके से जो है पिछड़े समाज के जो छात्र हैं वो शिक्षा प्राप्त ना कर सके, इसी तरीके से प्रहार किया जा रहा है लगातार। इन छात्रों के हौसले को मैं देख सकते हैं, आप खुद देख सकते हैं किस तरीके से इनके हौसले बुलंद हैं और लड़ाई लड़ने के लिए बिल्कुल तैयार है। एक एक छात्र की आप आवाज़ सुन सकते हैं। इस टेम्परेचर में जो लोग एसीओ में बैठे हुए हैं वो ये देखें और ये जीता जागता नमूना है इन छात्रों का कि आप देख सकते हैं कि अपनी हक अधिकार की लड़ाई के लिए ये छात्र यहाँ पैंतालीस डिग्री सेल्सियस के तापमान में यहाँ रोडों पर बैठे हुए हैं। शर्म आनी चाहिए ऐसी सरकार को। नौ दिन से लगातार ये लोग बैठे हुए हैं और इनका कहना है कि ऐसी सरकार पे हम लानत फेंकते हैं जो ऐसे बच्चों के लिए काम करती नहीं है और ऐसे बच्चों के लिए जो सरकारी स्कूल से आते हैं उनके लिए फिर इंटरव्यू रख देती है। सेंट स्टीफन कॉलेज जैसे में साक्षात्कार रख दिया गया है, साक्षात्कार के जो है उसके क्राइटेरिया पर जो साक्षात्कार से ही वो एडमिशन ले सकते हैं। और कुछ ही कॉलेज में जो है इवनिंग क्लासेस दी जाती हैं, इवनिंग जो है शिफ्ट नहीं लगाई जाती है। तो उसी के चलते ये लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं, अभी से अपने भविष्य के लिए जो है ये सोच विचार कर रहे हैं। सोचिए कितनी जागृति इनके अंदर है, कितने जागृत है ये बच्चे। एक छात्र ने तो बोला वो टीवी भी नहीं देखती है, फिर भी वो कितनी इस जो समाज की बातों से कितनी वाकिफ है, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। इसी तरीके से देखते रहिए JANHIT AWAZ. मेरे सहयोगी धर्मेंद्र के साथ में पूजा, दिल्ली विश्वविद्यालय, दिल्ली।